मुकम करोति वाचालम पंगुम लंघयति गिरियम यत् कृपा तम हम वंदे परमानंद माधवम। आज हम स्नातक भाग प्रथम Sanskrit विषय के द्वितीय प्रश्न पत्र के अंतर्गत लघु सिद्धांत कौमुदी में विसर्ग संधि प्रकरण की निरंतरता में अगला सूत्र पढ़ेंगे। अतो रोर प्लुताद प्लुते। मैं डॉक्टर छगन लाल महोलिया, सह आचार्य Sanskrit, राजकीय स्नातकोत्तर महाविद्यालय, किशनगढ़, अजमेर। सूत्र था, अतो रोर प्लुताद प्लुते। पाणिनि के अष्टाध्यायी के छठे अध्याय के पहले पाद का एक सौ तेरहवां सूत्र। अतो रोर प्लुताद प्लुते। अप्लुतादत्तः परस्य रो रु स्यात् अप्लुते अति। शिवोर्च। अतो रोर प्लुताद प्लुते। अप्लुत आकार से परे रू को उकार आदेश होता है, अप्लुत आकार परे रहते, अत परे रहते। अप्लुतादत्त परस्य रो रू स्यात् अप्लुते अति। शिवोर्च। अतो रो रे प्लुताद प्लुते में अतः रोह अप्लुतातः अप्लुते इति पदच्छेदः। अप्लुतादत्तः पद अतः का विशेषण है। रित उत रित उत सूत्र से उत की यहाँ अनुवृत्ति आ रही है, अति की भी यहाँ अनुवृत्ति आ रही है। यह अप्लुते का विशेषण है। अतः अतो रोरः प्लुताद प्लुते अप्लुतादत्तः परस्य रोहरु स्यात् अप्लुतेति। अप्लुत आकार से परे रू को उकार आदेश होता है, अप्लुत अत आकार परे रहते। इस प्रकार से यह इसका पूर्ण अर्थ होगा। इसका जो उदाहरण है, रूप सिद्धि है शिवोर्च। परीक्षा की दृष्टि से ये महत्वपूर्ण है। शिवोर्च अक्सर पूछी जाती है। शिवस जमा अर्च, शिवोर्च। तो शिवस जमा अर्च इस स्थिति में ससजु सोरु सूत्र द्वारा सकार को रुत्व हो गया, अनुबंध लोप हो गया, उपदेश जनुनासिक इत से उकार की इत संज्ञा और तस्य लोप से लोप। तो शिव र जमा अर्च इस प्रकार का रूप बनेगा। इसके बाद अतो रो र प्लुता दत्ते, अतो रो र प्लुताद प्लुते, अतो रो र प्लुताद प्लुते सूत्र द्वारा रकार को उकार हो गया और आदगुण सूत्र द्वारा गुण हो गया, उ को ओ गुण हो गया। तो शिवो जमा अर्च्य ऐसी अवस्था हुई। एंगह पदांता दति सूत्र से पूर्व रूप हो गया और अझीनम परेण संयोज्यम नियम द्वारा संयोग होकर के शिवोर्च रूप बन गया। अब आप इसे Sanskrit में लिखेंगे शिवोर्च शिवस जमा अर्च इत्यवस्थायाम अथवा इत्यत्र सजुसोरु इति सूत्रेण सकारस्य स्थाने रु आदेशे उपदेशे जनुनासिक इत इति सूत्रेण उकारस्य इत संज्ञायाम हलंत्यम इति सूत्रेण उकारस्य लोपे। शिव र जमा अर्च इति जाते अतो रो र प्लुताद प्लुते इति सूत्रेण रकारस्य स्थाने उकारे शिव उ जमा अर्च इति जाते आद्गुणः इति सूत्रेण उकारस्य स्थाने ओ गुणे शिवो जमा अर्च इति जाते एङः पदान्तादति इति सूत्रेण पूर्वरूपे संयोगे शिवोर्च इति रूपम सिद्धम। अगला जो सूत्र है हसी च, हसी च जो सूत्र है वह पाणिनि के अष्टाध्यायी के छठे अध्याय के पहले पाद का एक सौ चौदहवां सूत्र है। हसी च, अप्लुतादत्तः परस्य रो रु स्यात् स्यात् दसी शिवो वन्द्यः। अप्लुतादत्तः परस्य रोह रु स्यात् हसी शिवो वन्द्यः। सूत्र में हसी च चकार आया है, अतः अप्लुतादत्तः की अनुवृत्ति आ रही है। अतः कि वह अप्लुतादत्त की यहाँ अनुवृत्ति आ रही है। सूत्र का अर्थ होगा अप्लुत अत अर्थात आकार। अप्लुत आकार से परे रू को उकार आदेश होता है हस परे रहते। अप्लुतादत्तः परस्य रो रू स्यात् हसी परे। अप्लुत आकार से परे रू को उ आदेश होता है हस परे रहते। यहाँ जानने योग्य बात यह है कि सकार के स्थान में जो रू होता है उसमें उकार की इत संज्ञा उपदेश जनुनासिक इत से हो जाती है और रकार शेष बचता है। उस रकार को उकार मानकर, रकार को रू मानकर ऊ किया जाता है। हसीचे जो है उस रकार को ही उकार मानकर या रू मानकर उकार किया जाता है। दृष्टांत देखिए, शिवो वंद्य, शिवस जमा वंद्य। इस अवस्था में सजु सोरूह सूत्र द्वारा सकार को रू हो गया एवं उकार हो गया। उकार की उपदेश अनुनासिक इत द्वारा इत संज्ञा हुई और तस्य लोप से लोप हो गया, रकार शेष रह गया। तो हसीच जो सूत्र है वह रकार को उकार करता है और आदगुण सूत्र से गुण होकर के उकार को ओ गुण होकर के शिवो वंद्य रूप बना। अब आप इसे Sanskrit में लिखेंगे, शिवो वंद्य शिवस जमा वंद्य इत्यवस्थायां सज्जु सोरु इति सूत्रेण सकारस्य स्थाने रू आदेशे।
शिव रू वंध्य इति जाते उपदेशे जनुनासिक इत इति सूत्रेण उकारस्य इत संज्ञायाम तस्य लोपः इति सूत्रेण उकारस्य लोपे। शिव र इति जाते, शिव र वंध्य इति जाते हसीच इति सूत्रेण रकारस्य स्थाने उकारे। शिव उ वंध्य इति जाते आद्गुणः इति सूत्रेण उकारस्य स्थाने ओ गुणे। संयोगे शिवो वंध्य इति रूपं सिद्धम्। अस्तु।